Hello friends, I am Doctor Ajay Ramesh Kothari. I am a consultant spine surgeon at Sancheti Hospital, Pune. मैं Spine का विशेषज्ञ हूँ। आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, जो है लंबर Spine या सर्वाइकल Spine, यानी कि गर्दन और कमर की Slip disc, जिसको लेमैन लैंग्वेज में sciatica बोला जाता है या मेडिकल टर्मिनोलॉजी में Prolapse intervertebral disc बोला जाता है। तो पहले ये समझ ले कि ये है क्या। अगर हम हमारे Spine का एनाटॉमी या रचना देखेंगे तो Spine एक हड्डी के ऊपर दूसरा हड्डी रचा गया है और दो हड्डियों के बीच में ये एक जेली जैसा स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, इसको डिस्क बोलते हैं। ये डिस्क का काम है शॉक ऑब्जॉर्बर, कुशन, जेल। जब ये डिस्क जेल फूटकर पीछे खिसकती है और हमारे स्पाइनल कॉर्ड और नर्व के ऊपर दबाव देती है, इसको Slip disc बोला जाता है। ये या तो गर्दन में हो सकती है, जहां में पेन हमारे गर्दन से लेके हमारे हाथों में आता है, झुंझुनाहट आती है, हाथों में कमजोरी आती है, या अगर ये कमर में हो गया तो इसको लंबर sciatica बोलते हैं, जिसमें हमारे कमर से लेके कोई एक पैर में या दोनों पैरों में दर्द जाता है, झुंझुनाहट आती है, एक्सट्रीम केसेस में पैरों की कमजोरी और हमारा यूरिन और मोशन का कंट्रोल इसमें चला जाता है। इसके कारण क्या है? इसका पहला इंपॉर्टेंट कारण है एक्सेसिव वेट। जो लोगों के वजन ज्यादा है वो लोगों में ये sciatica का प्रमाण ज्यादा है। दूसरा इंपॉर्टेंट कारण है लैक ऑफ एक्सरसाइज। अगर हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो हमारे जो कोर ग्रुप ऑफ मसल्स है वो कमजोर रहेंगे, Spine के ऊपर ज्यादा लोड आएगा और Slip disc होगा। तीसरा इंपॉर्टेंट कारण है vitamin deficiencies and improper diet. आजकल विटामिन बी ट्वेल्व और डी थ्री डेफिशिएंसी बहुत ज्यादा मात्रा में देखी जा रही है। फास्ट फूड का जो कंजम्पशन है वो बहुत ज्यादा है और विटामिन डेफिशिएंसी होने के कारण हमारा Spine जो है वो भी कमजोर हो जाता है। और चौथा इंपॉर्टेंट रीजन है वो मतलब <clears throat> कोई इंजुरी होती है, जैसे हमारा काम है सामने झुक के हैवी चीजें उठाना, या बैड पोस्चर्स, हमारा जो बैठने का तरीका है, हमारा सोने का तरीका है, नीचे की कोई वस्तु उठाने का तरीका है, अगर उसमें कोई गलती है तो ये उसका एक बहुत महत्वपूर्ण कारण है। अभी इसके लक्षण क्या है? जैसे मैंने बताया, गर्दन में अगर है ये Slip disc तो गर्दन से लेके हमारे हाथों में दर्द जाएगा, जो इतना असहनीय होता है कि लेटना पड़ता है या लेटे हुए पोजीशन में भी बहुत सी बार दर्द होता है। हाथों में झुंझुनाहट आती है और हाथों की कमजोरी देखी जाती है। अगर ये कमर में है तो कमर में बहुत ज्यादा दर्द होता है और कमर से लेकर हमारे पैरों में ये दर्द चला जाता है, जिसको sciatica बोलते हैं। और इसके साथ झिंझिनाहट, पैरों की कमजोरी और एक्सट्रीम केसेस में हमारा जो यूरिन और मोशन कंट्रोल है वो भी जाता है। <clears throat> इसका डायग्नोसिस कैसे किया जाए? तो हम हमारे जो Spine के स्पेशलिस्ट को मिलते हैं तब वो कुछ क्लिनिकल टेस्ट करते हैं, उससे ये पता चलता है।
पावर चेक करते हैं, सेंसेशन चेक करते हैं। उसके साथ इसका एक एम आर आई किया जाता है। इसका एग्जैक्ट डायग्नोसिस एम आर आई से होता है, जिससे <coughs> डिस्क कितनी परसेंट बाहर आई है और Spine में कितना परसेंट ब्लॉकेज है ये पता चलता है। इसका ट्रीटमेंट क्या है दोस्तों? निन्यानवे परसेंट ऑफ Slip disc, निन्यानवे परसेंट Slip disc बिना ऑपरेशन की ठीक होती है, इसमें ऑपरेशन की जरूरत नहीं पड़ती। इसका ट्रीटमेंट है पहली स्टेज में बेड रेस्ट, जब तक दर्द कम ना हो, कुछ मेडिसिन दिए जाते हैं, मसल रिलैक्सेंट्स और नर्व टॉनिक्स। थर्ड स्टेज में फिजियोथेरेपी इसका एक बहुत बड़ा क्योर है। फिजियोथेरेपी के माध्यम से हम नर्व का इन्फ्लेमेशन कम करते हैं और मसल्स को मजबूत करने का काम करते हैं। और एक्सरसाइज के साथ फिजियोथेरेपिस्ट ये भी एडवाइस देते हैं कि आपको कैसे राइट पोस्चर मेंटेन करना है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। चौथी इंपॉर्टेंट बात, एक डाइटिशियन का कंसल्ट लेकर हेल्दी डाइट कैसे लेना है, हाई प्रोटीन डाइट कैसे लेना है, फैट कैसे कम करना है, ये ये ट्रीटमेंट का एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है। और ये एक्सरसाइज जब तक दर्द है तब तक नहीं करना है। मैं हमेशा बताता हूं कि ये एक्सरसाइज लाइफ लॉन्ग करना है ताकि ये प्रॉब्लम रिकर ना करे। बहुत सी बार लोग जब तक दर्द है, तकलीफ है, तब तक एक्सरसाइज करते हैं, फिर एक्सरसाइज छोड़ देते हैं, ये गलत है। एक्सरसाइज लाइफ लॉन्ग चलेगा। सेकेंड स्टेज, अगर एक्सरसाइज, मेडिसिन, रेस्ट, फिजियो से अगर फायदा नहीं मिल रहा तो फिर एक नई अमेरिकन टेक्निक आई है जिसको इंजेक्शन थेरेपी बोला जाता है, जिसमें ये एक बिना ऑपरेशन थेरेपी है, जिसमें जहां पर आपकी नर्व फंसी हुई है ये डिस्क बाहर आने के कारण, उस पॉइंट पे एक इंजेक्शन दिया जाता है जिससे ये नर्व के ऊपर का सूजन कम होता है और वो डिस्क को श्रिंक होने में मदद मिलती है। और काफी पेशेंट्स को इससे फायदा मिला है और उनका ऑपरेशन अवॉइड हुआ है। लास्ट केसेस में जिनको पैरों में कमजोरी है, मेडिसिन, फिजियो, एक्सरसाइज, इंजेक्शन से भी आराम नहीं मिल रहा है, ऐसे केसेस में एक की होल सर्जरी की जरूरत होती है, जिसमें एक की होल से एक स्कोप अंदर डाला जाता है, वो पॉइंट जहां पे वो डिस्क बाहर आई है उसको लोकेट किया जाता है और वो डिस्क का फ्रैगमेंट निकालकर वो स्पाइनल कॉर्ड और नर्व को फ्री किया जाता है। उससे इसका पूरा क्योर अवेलेबल है। Hope this was helpful. Thank you very much.